Welcome to my channel. मैं हूँ प्रगति, आप सबका मेरे चैनल में स्वागत है। I hope आप सभी स्वस्थ और खुश होंगे। और आज मैं जो रिव्यू देने जा रही हूँ वो है ये आयुर्वेदिक स्किन लाइटिंग ऑयल के बारे में, जो मैं काफ़ी दिन से ढूंढ रही थी। ऐसा कोई ऑयल जो आपकी पिगमेंटेशन के दाग हो या आपके स्पॉट हो स्किन में जो हो वो हटा दे, क्योंकि आपको पता है पिगमेंटेशन एक ऐसी प्रॉब्लम है ना जो मतलब उससे मैं खुद जूझ रही थी। मेरे को पता है बहुत प्रॉब्लम होता है, क्योंकि जब मैं बाहर में थी, इंडिया से बाहर थी, तो वहाँ की वेदर ऐसी थी कि मैंने सही से अपना स्किन केयर नहीं किया था। वहाँ पर एस पी एफ फिफ्टी चाहिए था, मैं थर्टी यूज़ कर रही थी, तो उससे भी मेरी स्किन में थोड़ी स्पॉट आ गई थी। कुछ हेल्थ इशू भी थे तो उसके कारण हो हुए थे मेरे। तो मैं ये बोलूँगी कि आप ये चीज़ बहुत ज़रूरी है कि आप अपना स्किन का केयर करें, क्योंकि आप छोटी-छोटी बातों जब अवॉइड कर जाते हो ना तो उससे स्किन में प्रॉब्लम आती है। क्योंकि आपकी छोटी-छोटी इशू, आप धूप में जा रहे हो, आप सन प्रोटेक्शन नहीं रख रहे हो, पानी कम पी रहे हो, तो उससे भी होता है। हार्मोन्स डिसबैलेंस होती है, आपके शरीर में कोलेजन की कमी होती है, तो उसमें पिगमेंटेशंस के दाग, एक्ने की प्रॉब्लम्स आ जाती है। और सच में उससे जूझना बहुत मुश्किल होता है। आपको पता है बहुत कुछ करने के बाद भी पिगमेंटेशन जाती नहीं। पर मैं सच बताऊं, मैं ट्वेंटी डेज से यूज़ कर रही हूँ इसकी, देखिए थोड़ा सा कम मेरा कम हो गया, तो ट्वेंटी डेज से जो मैं यूज़ कर रही हूँ उसका बहुत अच्छा रिज़ल्ट मिला है। पता नहीं बाकी को क्या मिला है औरों को, मेरे को नहीं पता, पर मेरे को ट्वेंटी डेज़ में रिज़ल्ट दिखा। क्योंकि बहुत जन को हो सकता है वन मंथ के बाद, किसी को थ्री मंथ के बाद, मेरे स्किन में अच्छी रिज़ल्ट आई है। क्योंकि मैं ज़्यादा वो पसंद नहीं करती हूँ कि कोई दाग धब्बे मेकअप से अपना उसको छुपा के रखना मेरे को पसंद नहीं है। मैं ज़्यादातर नेचुरल, मतलब होता है ना कि मेरे को मेकअप पसंद नहीं है। पार्टी वेयर हो तो ठीक है, अदरवाइज़ मेरे को जैसे मेरी स्किन है वही सही है। पर हाँ, ये मैं बोलूँगी दाग यदि आपके फेस में कोई स्पॉट हो जाए ना या पिगमेंटेशन, उसको एक्ने की प्रॉब्लम, तो बहुत गंदा लगता है। क्योंकि ये कोई मैटर नहीं करता कि आपकी स्किन डार्क है या फेयर है, मेन है आपकी हेल्दी स्किन होना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि आपके स्किन में एक स्पॉट हो जाएगी तो वो चाहे वो डार्क स्किन हो या फेयर स्किन हो, बहुत गंदा लगता है, अनकंफर्टेबल लगता है किसी के सामने जाते हुए। तो बहुत ज़रूरी है कि आपकी स्किन हेल्दी रहे, तो उसके लिए आपको ऐसी चीज़ चाहिए जो आपके स्किन के लिए बेनिफिट हो। तो इस जो मैंने you oil use किया है इसमें काफ़ी चीज़ अच्छी इंग्रेडिएंट्स हैं जो मैं स्किन के लिए काफ़ी, और सच बोल रही हूँ, मेरी स्किन में जो एक स्पॉट थी पिगमेंटेशन की, मैं आपको पिक्चर शो कराऊंगी मेरी कैसे थी, वो मेरी अभी बिल्कुल क्योर हो चुकी है। तो मेरे को बहुत सच में मैं दिल से बोल रही हूँ, मैं बहुत हैप्पी हुई, क्योंकि एक स्पॉट होता है ना तो सोचो एक स्पॉट से आदमी को कैसा ही होता है, कैसे हम उसको छिपाएं, क्या करें, ये फील होने लगता है। तो बहुत अच्छा वर्क किया ये चीज़।
और उसके साथ मैं बोलूँगी कि आप अपनी डाइट भी हेल्दी रखिए कि ज़्यादा से ज़्यादा आप पानी पी या कीजिए, टेंशन से दूर रहा, नींद अच्छी होनी चाहिए। प्लस होता है कि हम थोड़ा सा जंक फूड कम खाना, हेल्दी ज़्यादा सलाद या वेजिटेरियन ज़्यादा खाना, वो बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मैं जब बाहर थी तो लाइफ स्टाइल भी थोड़ी सी डिफरेंट हो गई थी, लेट नाइट में सोना, तो वो टाइम टेबल सही नहीं हो रहा था। मेरे को समझ में आ रही थी कि उससे मेरी कुछ हार्मोन्स डिसबैलेंस हो रही है, तो मेरे पिगमेंटेशन के दाग और धब्बे और ज़्यादा हो रहे थे। तो फिर मेरे को लगा ऐसा कोई ऑयल मिलना चाहिए। तो जब ये ऑयल मैंने रिव्यू देखी मैंने, तो मेरे को पहले डर रही थी कि यूज़ करूँ कि नहीं, तो सबकी रिव्यू अच्छी लग रही थी, तो मैंने कहा नहीं, इतना कुछ यूज़ किया है, ट्राई किया है, तो मैं ये वाला ट्राई करके देखूँगी कि क्या रिज़ल्ट आता है। क्योंकि आप सभी बोलते हैं ना कि खाने से सच में मेन तो अपना डाइट पर ही होता है, तो उसके साथ साथ मेरे को लगा कोई ऐसा चीज़ चाहिए। मैं ज़्यादा क्रीम चीज़ लगाना पसंद नहीं करती हूँ, क्योंकि ऑयल चीज़ में होता है ना, नेचुरल ऑयल से बहुत कुछ आपका होता है ना, क्योर होता है। कि पुराने समय आपको पता है कि नेचुरल चीज़ ऑयल से ही ज़्यादा यूज़ करते थे। बोलते हैं ना पुराने समय दादी लोग भी ऑयल ज़्यादा लगाती थी, वो तो स्किन हेल्दी रहती थी। तो बहुत है, और आयुर्वेदिक है, इंडियन प्रोडक्ट आयुर्वेदिक एक चीज़ आपको पता है, आयुर्वेदिक चीज़ में कोई केमिकल नहीं होता है, तो वो स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिट होता है, काफ़ी बेनिफिट होता है, क्योंकि उसमें आपके सारे चीज़ें नेचुरल होते हैं, उसमें कोई केमिकल नहीं है, तो वो आपके स्किन के लिए कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं करेगा। और ये चीज़ मेरे को इसलिए अच्छी लगी, ये हाँ ये बोतल मैं बता रही हूँ हंड्रेड एम एल की है और इसकी प्राइस थ्री ट्वेंटी टू है और इसकी सेल्फ लाइन जो है टू इयर्स की है। तो इतनी सारी इतनी सी बोतल है, फिर भी मैं बोलूँगी इसकी क्वांटिटी बहुत कम लगती है। आपको दो या तीन ड्रॉप्स लेके आपके फेस में रब करके लगाना है, तो ये आपकी मेरे ख्याल से तो ये वन एंड हाफ ईयर्स मेरी चल जाएगी। यदि फैमिली सभी यूज़ करते हैं तो हो सकता है सिक्स मंथ या सेवन मंथ में ख़त्म हो जाए, पूरी फैमिली यूज़ करे तो। तो अभी फ़िलहाल मेरी फैमिली में सभी यूज़ कर रहे हैं इसका, सभी का रिज़ल्ट सभी को अच्छा लगा, तभी मैं इसका रिव्यू दे रही हूँ, सभी को अच्छा लगा। तो पहले इसको बता रही हूँ कि इसमें क्या-क्या है इंग्रेडिएंट्स में, उसका मेंशन भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। पर इसमें मेन चीज़ आपको पता है, मेरे को टर्मरिक बहुत पसंद है, मैं अपने ब्लॉग में हमेशा बोलती हूँ। तो इसमें है ये टर्मरिक है, सेफ्रॉन है, विंटर चेरी है, जो आपके स्किन के लिए काफ़ी बेनिफिट है। और इसमें बहुत सारे ऑयल्स हैं, एसेंशियल्स ऑयल्स, बहुत सारे ऑयल्स दिए हुए हैं, नेचुरल ऑयल्स दिए हुए हैं। इसमें कोकोनट ऑयल्स भी हैं और इसमें बहुत सारे ऑयल्स जो मिक्सड मिक्स किए गए हैं वो काफ़ी स्किन के लिए बेनिफिट है। तो मैं ये नहीं बोलूँगी कि आप इसमें कोई भी केमिकल्स या कुछ भी नहीं है, ये पैराबेन फ्री है, तो बहुत ही अच्छा वर्क किया है। और इसकी प्राइस भी जितनी ज़्यादा नहीं है, आप एक बार ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा वर्क किया है। अच्छी बात मेरे को लगी, ये स्पॉटलेस है, ये पिगमेंटेशन को दूर करता है, ये डिस्कलरेशंस करता है और सबसे ज़्यादा क्या है, स्किन को हेल्दी रखता है, हेल्दी रखता है और फेयरनेस थोड़ा सा फेयर करता है। तो और इसमें मैं आपको शो भी कर रही हूँ, आप देख सकते हो इसमें सफ़रोन है और टर्मरिक ऑयल आपको पता है स्किन के लिए काफ़ी हेल्दी होता है। तो मेन इंग्रेडिएंट्स इसमें जो है वो है सफ़रोन, टर्मरिक और विंटर चेरी। बाकी तो मैं मेंशन कर दूँगी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में क्या क्या है, पर ये मेन इंग्रेडिएंट्स ये है जो काफ़ी काफ़ी बेनिफिट है हमारे स्किन के लिए, हेल्दी है। आप इसको यूज़ कैसे करोगे मैं वो भी बता देती हूँ और मैं उसको आपको करके भी दिखा दूँगी। तो आपको हाँ ये मैं बोलूँगी आप इसको डे टाइम में यूज़ ना करें, क्योंकि आप डे टाइम में आपको पता है आप यदि बाहर में जॉब में हो फिर भी आप इसको लगा के नहीं जा सकते क्योंकि आपको धूप लगेगी, और घर का भी आप काम करते हो ना तो आपको एक बार टेरिस में जाना पड़ता है, इधर उधर जाना पड़ता है, तो आप उसको और डस्ट भी आपको दिन में पता है आपकी स्किन में आके चिपकेगी क्योंकि ऑयली है, तो वो आपके लिए अच्छा नहीं होगा। उल्टा उल्टा हो सकता है उसका उल्टा रिजल्ट है और फिर आप मेरे को बोलो कि आपने गलत बोल दिया। ऐसा दिन में आप इसको यूज़ ना करो, डे टाइम में आप इसको नाइट में यूज़ कीजिए। नाइट में कैसे यूज़ करना है, आप अच्छे से फेस वॉश कर लीजिए, फिर आप अच्छे से उसको क्लीन, आपकी फेस बिल्कुल क्लीन हो जाएगी। आप इसके तीन या चार ड्रॉप्स हाथ में लीजिए, थोड़ा सा विटामिन ई कैप्सूल लीजिए, उसके बाद अच्छे से इसको अपने हाथ को रब कीजिए, थोड़ी सी हीट हो जाएगी, वार्म होगा तो आप स्किन में अच्छे से उसको मसाज कीजिए। तो आप देखोगे आप नेक्स्ट मॉर्निंग आप कंटिन्यू करोगे ना, फिफ्टीन सिक्सटीन डेज के बाद आपको लगेगी आपके स्किन में जो स्पॉट है पिगमेंटेशन के या डार्क स्पॉट्स हैं वो आपके थोड़े से रिमूव हो रहे हैं। तो वो इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आ रहा था मेरे को, तो बहुत अच्छा, सच बता रही हूँ। मैं पहले ना कभी भी बिलीव नहीं करती, मेरे को लगता था, मैं बोलती थी यार पिगमेंटेशन के दाग वो कभी दूर नहीं होने वाले, लगता है मेरे को भी लास्ट में मेकअप करके <laughs> उसको छुपाने पड़ेंगे, पर ऐसा नहीं है। मैं बोली मेरे को बहुत ही अच्छा मेरा वर्क किया है, तो मेरे को इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा लगा। और इसकी जो मेन इंग्रेडिएंट्स है ना टर्मरिक, वो काफ़ी बेनिफिट है और प्राइस भी ज़्यादा नहीं है, थ्री ट्वेंटी टू है और हंड्रेड एम एल है, तो अच्छी खासी आपकी चल जाएगी। और मैं इसके लिए बार बार बोलूँगी, मेरे लिए तो मैं बोलूँगी जिनके पिगमेंटेशंस के प्रॉब्लम्स है वो हर चीज़ ट्राई कर रहे हो ना, एक बार ये ट्राई करके देखो, बहुत अच्छा रिजल्ट मेरे स्किन में। मैं बता रही हूँ, मैं आपको पिक्चर दिखाऊंगी कि मेरे स्किन में क्या प्रॉब्लम आई थी। सच में मैं घबरा गई थी कि यार मेरा स्किन से ये जाएगा या नहीं जाएगा। तो बहुत अच्छा वर्क किया है, तो आप एक बार ट्राई करो कि ये स्किन में कितनी अच्छी है। पर हाँ, डे टाइम में प्लीज़ इसको ट्राई मत करना, इसको नाइट में करना। नाइट में हर आप हर दिन करोगे, कंटिन्यू करते करते आप देखोगे फिफ्टीन डेज़ के बाद आपको उसकी अच्छी रिजल्ट मिलेगी और बहुत ही अच्छा है और आयुर्वेदिक है तो डेफिनेट अच्छी है, इसमें कोई केमिकल नहीं है। और आज मैं अपना ब्लॉग एंड करने से पहले ये बोलना चाहूँगी, जिन्होंने मेरे ब्लॉग को सब्सक्राइब किया है उनको थैंक्स, और प्लीज़ जिन्होंने नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। और आज मेरे ब्लॉग को मैं यहीं एंड करती हूँ। Thank you, bye.